Hello guys, welcome back to DG MotoVlog. I hope आप सब लोग सेफ और हैप्पी हो गए। तो यार आज हम लोग एक और वीडियो के साथ आ गए हैं। तो यार आज हम लोग वीडियो बनाने वाले हैं जो हमारी है royal Enfield classic 350, उसके ऊपर। तो आज हम लोग वीडियो बनाने वाले हैं कि how to increase the mileage of Royal Enfield Classic 350। तो यार वीडियो को पूरा देखते रहो आप, आपको अच्छी नॉलेज मिलेगी, अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, पक्का बोलता हूँ। सबसे पहले तो इंट्रो देख लीजिए आप हमारा, और उसके बाद आते हैं बाइक पे। चलो सो गाइज, बात करते हैं रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 की, जो कि हमारे पास है BS4 model, और ये मेरे पास 4-4.5 साल से है कुछ। और इसकी मैंने माइलेज टेस्ट एक बनाया हुआ है, आई बटन में लिंक मिल जाएगा आपको, तो आप जाके देख सकते हो वो वाला वीडियो। तो सबसे पहले बात करते हैं आज की कि माइलेज कैसे बढ़ा सकते हैं हम लोग क्लासिक 350 में। तो सबसे पहले जो पॉइंट आता है वो है स्पार्क प्लग का। तो आप स्पार्क प्लग जो होता है वो सबसे मतलब कि इम्पोर्टेंट पार्ट होता है, जो कि इंजन को हमारे जो होता है वो पावर देता है। तो यार स्पार्क प्लग आपको टाइम टू टाइम चेंज करवाते रहना चाहिए, और टाइम उसको बने उतना क्लीन रखना चाहिए। मतलब कि एक वीक में निकाल के क्लीन करके लगा दो तो वो काफ़ी अच्छी माइलेज आपको मिल जाती है। ओके, तो अभी बात करते हैं दूसरे पॉइंट की, जो कि दूसरा पॉइंट है चेन के लिए। तो यार चेन, सही बात है, चेन भी माइलेज में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट देती है। चेंज को आप टाइट रखो, ल्यूब रखो, उससे क्या होगा कि जो इंजन को पावर देना पड़ेगा बाइक को चलाने के लिए वो कम लगेगा। जब चेन टाइट होगी, ल्यूब होगी, तो वो भी माइलेज में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और क्लीन भी रखो चेन को, उसकी वजह से आपका इंजन के अंदर भी कचरा ज़्यादा नहीं जाएगा। ओके, तो अभी आते हैं तीसरे पॉइंट पे, जो कि तीसरा पॉइंट है वो काफ़ी कॉमन है, और आप जब पेट्रोल भरवाने जाते हो तब भी आप लोगों को अवेलेबल मिल जाएगा, उसके लिए कुछ ज़्यादा करना नहीं है, जो कि है एयर प्रेशर को मतलब कि रखना कंप्लीट। तो एयर प्रेशर की वजह से आपको काफ़ी माइलेज में डिफरेंस दिखेगा, मेरी भी एक्सपीरियंस है। तो एयर प्रेशर को कंप्लीट रखो यार। तो यार जो कि एयर प्रेशर की मैंने बात की, तो अगर आपको रोड पे ग्रिप चाहिए तो आपको एयर प्रेशर कम रखना पड़ेगा, क्योंकि जितना एयर प्रेशर कम होगा उतनी ग्रिप आप लोगों को ज़्यादा मिलेगी रोड पे। और अगर आप लोगों को माइलेज ज़्यादा चाहिए तो आपको एयर प्रेशर ज़्यादा रखना पड़ेगा, जो कि मैं मेरी बाइक में आगे रखता हूँ 30 और पीछे रखता हूँ 35। आप भी रख सकते हो अगर रखना है तो। तो यार अभी बात करते हैं चौथे पॉइंट की। तो अभी आते हैं चौथे पॉइंट पे, एयर फिल्टर। तो यार ये है एयर फिल्टर, जो कि एयर फिल्टर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है माइलेज के लिए। तो अभी बात एयर फिल्टर और ऑयल फिल्टर की, तो ये दोनों आप लोगों को कंप्लीट देखते रहना पड़ेगा कि ये कितना है कितना बाकी है, वो दोनों चेंज करवाते रहो, ज़्यादा ख़राब मत करो, उसकी वजह से इंजन पे भी काफ़ी लोड पड़ेगा और माइलेज पे भी काफ़ी लोड पड़ेगा। तो यार एयर फिल्टर ऑयल फिल्टर दोनों चेंज करवाते रहो, दोनों के बारे में देखते रहो कैसा है। चलो बंद करते हैं, बंद करते हैं पांचवें पॉइंट की, जो कि है इंजन ऑयल, जो कि कॉमन बात है यार, इंजन ऑयल तो आपको रखना ही पड़ेगा, उसके बगैर तो आपकी एवरेज इतनी माइलेज इतनी बढ़ेगी ही नहीं। तो इंजन ऑयल आप लोग रेगुलरली चेक करवाते रहो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल पे करता है माइलेज में। ये 5 पॉइंट जो कि सबसे ज़्यादा है माइलेज बढ़ाने के लिए, जो कि मुझे लगते हैं। बाकी तो आप लोग यार बाइक चलाने पे भी थोड़ा जाता है, आप कैसे बाइक चला रहे हो, स्पीड मतलब आप ज़्यादा स्पीड में चलाओगे तो माइलेज ऑब्वियसली कम ही मिलेगी आपको, और थोड़ा आप लोग माइलेज इकोनॉमी मतलब इकोनॉमी स्पीड में चलाओगे तो आपको माइलेज ज़्यादा मिलेगी। ओके, तो यार आप लोगों ने देख लिया कि क्या क्या पॉइंट इंपॉर्टेंट है माइलेज बढ़ाने के लिए। तो यार अगर आप लोगों को अपनी बाइक को केयर करनी है, अपनी बाइक की, और अपनी बाइक को चलाना है लॉन्ग टाइम तक, तो आपको ऑब्वियसली ये सब बात ध्यान में रखनी पड़ेगी यार, वरना आपकी बाइक में मतलब माइलेज नहीं मिलेगा या फिर कोई ना कोई दिक्कत आती रहेगी। तो यार बस ऐसे ही आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगा है तो अगर वीडियो में से कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है आप लोगों को, अगर आप लोग ये ट्राई कर रहे हो ये सारी चीज़ें, तो कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप लोगों को ऐसी वीडियो चाहिए तो चैनल को अभी जाके सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक करना मत भूलना और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दो, जिसकी वजह से मैं जब भी वीडियो डालूँ आप लोगों को पता चल जाए। अंधेरा मतलब कि अभी लाइट इतनी नहीं अच्छी मिलती है, तो हम लोगों ने लाइटिंग ली थी। तो लाइटिंग हम लोगों ने ली थी एक्सपल्स, जो कि हमारे HKR rider bike की। तो ये एक्सपल्स जो है वो उस पर भी एक वीडियो बना हुआ है, अगर आप लोगों को देखना है तो आई बटन में लिंक मिल जाएगी, जाके देख लो। काफ़ी अच्छी बाइक है और इसकी लाइटिंग भी काफ़ी अच्छी है।
अब इसको कहते हैं माइलेज घटाना।
<laughs> सही बात है, इसको कहते हैं माइलेज घटाना। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy, stay fit, stay safe. Good night, good morning, good evening. जब भी आप लोगों को वीडियो मिले, अभी हमारे लिए गुड इवनिंग है। अभी हम लोग जाते हैं रिवर फ्रंट पे और बैठते हैं थोड़ी देर, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा गर्मी लग रही है। हम लोग विंड शील्ड की वजह से, विंड नॉइज़ की वजह से यहाँ पे आए थे। बाय बाय, मिलते हैं एक और वीडियो में।